अव्यक्त शिक्षाओं का अनमोल ये खजाना, हर दिल पे लिख दिया है, हर दिल पे लिख दिया है जिंदगी का अफसाना। Amulya Ratan, Amulya Ratan, Amulya Ratan.
यह श्रृंखला सर्व आत्माओं के पिता परमात्मा शिव के द्वारा उच्चारित महावाक्यों के संकलन पर आधारित है।
ओम शांति। godlywood studio द्वारा प्रस्तुत अमूल्य रत्न में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। प्रजापिता ब्रह्मा बाबा का अव्यक्तारोहण दिवस 18 जनवरी का दिन श्रेष्ठ प्रेरणाओं, विज्ञान के गुह्य राजों को यथार्थ समझने का दिन है। ये दिन न केवल हमें वर्तमान प्राप्तियों का बोध कराता है, अपितु भविष्य में होने वाली परमात्म प्रत्यक्षता के गुह्य राजों को भी स्पष्ट करता है। इस दिन के विशेष महत्व को आज हम ईश्वरीय महावाक्यों द्वारा विस्तार पूर्वक समझेंगे और इन महावाक्यों के स्पष्टीकरण के लिए हमारे मध्य हैं प्रजापिता brahma kumaris ईश्वरीय विश्वविद्यालय के वरिष्ठ राजयोगी शिक्षक आदरणीय राजू भाई साहब। भाई साहब, आपका आज के एपिसोड में बहुत बहुत स्वागत है।
ओम शांति।
भाई साहब, आज हम बात करेंगे 18 जनवरी 1990 के महावाक्यों पर, जिसका टॉपिक है अव्यक्त दिवस के गुप्त राज। भाई साहब, परमात्मा कहते हैं, जैसे यज्ञ की स्थापना के आदि में ब्रह्मा बाप ने बच्चों के आगे अपना सब कुछ समर्पित किया, अर्थात विल की, ऐसे आज के दिवस पर ब्रह्मा बाप ने बच्चों को सर्वशक्तियों की विल की, अर्थात विल पावर्स दी। आज के दिवस नैनों द्वारा और संकल्पों द्वारा बाप ने बच्चों को विशेष सन शोज फादर की विशेष सौगात दी। भाई साहब, 18 जनवरी की इन सौगातों को थोड़ा स्पष्ट करें।
उस समय बाबा के पास जितनी प्रॉपर्टी थी, जो बाबा का अपना बिजनेस था, वो सब कुछ बाबा ने विल किया माताओं बहनों को। एक ओम मंडली संस्था बना करके एक ट्रस्ट बनाया सात बहनों का, और पूरी ही प्रॉपर्टी बाबा ने लिख करके 18 जनवरी 1937 में पूरा विल लिख करके दिया।
जी।
उसको बाबा याद करा रहे हैं कि जैसे शुरुआत यज्ञ की स्थापना में बाबा ने स्थूल संपत्ति समर्पित की, ऐसे ही 18 जनवरी 69 उस दिन बाबा ने नयनों से, संकल्प शक्ति से दादियों के हाथ में जैसे पूरे यज्ञ की सारी शक्तियाँ विल कर दी। तो वो बाबा उस दृश्य को इमर्ज कर रहे हैं कि ये जो दिन है ये विशेष दिन है। साकार में बाबा ने अपनी स्थूल संपत्ति विल की और अभी अव्यक्त हुए बाबा तो अपनी सारी सूक्ष्म शक्तियाँ बहनों को, दादियों को समर्पित करके अपनी दृष्टि से, अपने हाथों से वरदान देते हुए जैसे सब अर्पित की, तो विल कर दिया।
परमात्मा कहते हैं कि आज के दिवस बाप ने प्रत्यक्ष रूप में करावनहार का पाठ बजाने का प्रत्यक्ष रूप दिखाया। ब्रह्मा बाप भी आज के दिन प्रत्यक्ष रूप में करावनहार बाप के साथी बने। करनहार निमित्त बच्चों को बनाया और करावनहार मात पिता साथी बने। आज के दिन ब्रह्मा बाप ने अपनी सेवा की रीति और गति परिवर्तन की। सब इस परिवर्तित गति को हम सभी महसूस तो कर रहे हैं, परंतु परमात्मा किस विधि से हमें कह रहे हैं इसको थोड़ा स्पष्ट करें।
साकार में बाबा खुद अपने आप को करणहार समझ करके कर्म करते, करावनहार शिव बाबा थे। 18 जनवरी 69 को बाबा जब अव्यक्त हुए तो बाबा ने अपने स्वरूप का, अपनी सेवाओं का जैसे रूप परिवर्तन किया। पहले बाबा जो कर रहे थे उनको ये स्मृति रहती थी करावनहार शिव बाबा है और मैं निमित्त कर्म के लिए करणहार हूँ। लेकिन 18 जनवरी को जब बाबा ने भौतिक देह का त्याग किया तो इससे माता पिता दोनों साथ कंबाइंड हो गए और दोनों ही करावनहार बन करके अपने बच्चों के द्वारा विशेष निमित्त बन करके जैसे कर्म करा रहे हैं, सेवाएं करा रहे हैं, तो करावनहार माता पिता हो गए और बच्चे करणहार हो गए। ये कर रहे हैं साकार में, लेकिन कराने वाला माता पिता गुप्त है और अव्यक्त वतन से करावनहार बन करके अपने बच्चों से कर्म करा रहे हैं।
परमात्मा आगे कहते हैं कि आज के दिवस विशेष ब्रह्मा बाप देह से सूक्ष्म फरिश्ता स्वरूप धारण कर ऊंचे वतन सूक्ष्म वतन निवासी बने। इसलिए बच्चों को तीव्र गति से ऊंचा उठाने के लिए, बच्चों को फरिश्ते रूप से उड़ाने के लिए इतना श्रेष्ठ महत्व का यह दिवस है।
क्योंकि ब्रह्मा बाबा खुद पुरुषार्थ करते करते अपनी संपन्नता को प्राप्त किया। साकार से वो अव्यक्त फरिश्ता बन गए।
परमात्मा कह रहे हैं कि जैसे ब्रह्मा बाबा ने पुरुषार्थ करके साकार तन को छोड़ते अपने फरिश्ते स्वरूप को धारण कर लिया, ऐसे ही बच्चों को समान बनाने के लिए आज के दिन ब्रह्मा बाबा जैसे फरिश्ता बन करके मेरे बच्चे भी इस स्टेज को प्राप्त करें, उसके लिए इस दिन का विशेष महत्व है।
जी।
इस दिन ब्रह्मा बाबा साकारी से आकारी फरिश्ता स्वरूप में स्थित हैं, सेवा कर रहे हैं, तो मेरे बच्चे भी साकार में रहते हुए बुद्धि योग से उस फरिश्ता स्थिति को प्राप्त करें। ऐसी स्थिति प्राप्त कराने के लिए ब्रह्मा बाबा जैसे अव्यक्त हुए।
हम्म, हमारे सामने एक सैंपल बनाया कि हम कैसे उनकी तरह इन कर्म बंधनों से मुक्त होकर फरिश्ता स्थिति को प्राप्त कर सकते हैं। परमात्मा की कहते हैं कि सिर्फ स्नेह का दिवस नहीं, लेकिन विश्व की आत्माओं का, ब्राह्मण आत्माओं का और सेवा की गति का परिवर्तन ड्रामा में नोंधा हुआ था, जो बच्चे भी देख रहे हैं। विश्व की आत्माओं के प्रति बुद्धिवानों की बुद्धि बने, बुद्धि का परिवर्तन हुआ, संपर्क में आए, सहयोगी बने, ब्राह्मण आत्माओं में श्रेष्ठ संकल्प द्वारा तीव्र गति से वृद्धि हुई, सेवा के प्रति सन शूज फादर की गिफ्ट से विहंग मार्ग की सेवा आरंभ की, यह गिफ्ट सेवा की लिफ्ट बन गई।
जिस दिन ब्रह्मा बाबा अव्यक्त हुए, अव्यक्त होते ही जैसे सेवाओं में इतनी वृद्धि हुई, विस्तार होने लगा। सूक्ष्म संकल्प से बाबा की सेवाएं प्रारंभ हो गई। पहले तो ये तन का भी बंधन था, एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाने के लिए भी समय और शरीर का बंधन था।
बिल्कुल।
लेकिन बाबा के अव्यक्त होते ही बाबा की वो स्पीड सेवा की सूक्ष्म गति से बहुत तीव्र हुई। तो बाबा कह रहे हैं बच्चों की, ब्राह्मण बच्चों की पालना करना, विश्व कल्याण के लिए विश्व के सभी बच्चों को प्रेरित करना, बुद्धिमानों की बुद्धि बन करके हर एक की बुद्धि को टच करना, ये सेवा बाबा के अव्यक्त होते ही, फरिश्ता बनते ही प्रारंभ हो गई।
जी।
और जो उसके बाद विस्तार हुआ, पहले केवल भारत के अंदर थोड़े से सेवा केंद्र थे, लेकिन बाबा के अव्यक्त होने के बाद ऐसी सेवाओं की स्पीड बढ़ी जो 135-140 देशों में सेवा केंद्र खुल गए।
हम्म। जी।
और हर धर्म की आत्मा, जहाँ भी इस धर्म के आदि सनातन देवी देवता धर्म की आत्माएं कन्वर्ट होकर के दूसरे धर्मों में चली गई, उन सब की सेवा परमात्मा ने ब्रह्मा बाबा की इस अव्यक्त स्वरूप से फिर से शुरू किया।
जी।
स्पीड बढ़ गई। तो बाबा उस दिन को याद कर रहे हैं कि ब्रह्मा बाबा का अव्यक्त होना कितना कल्याणकारी है। केवल स्नेह का दिन नहीं है, ये सेवाओं में परिवर्तन का दिन है, विस्तार का दिन है।
हम्म।
ब्राह्मण आत्माओं को एक स्थान पर बैठे हुए परमात्म शक्तियों के अनुभव करने का दिन है, इसलिए विशेष ये दिन है, इसका महत्व बता रहे हैं।
परमात्मा कहते हैं कि आगे चल आप स्वयं वीआईपी हो जाएंगे, आपसे बड़ा कोई दिखाई नहीं देगा। बनी बनाई स्टेज पर दूसरे लोग आपको निमंत्रण देंगे, अपने तन मन धन की सेवाओं की स्वयं ऑफर करेंगे, आपकी मिन्नतें करेंगे, मेहनत आप नहीं करेंगे, वह रिक्वेस्ट करेंगे कि आप हमारे पास आओ, तब ही प्रत्यक्षता की आवाज़ बुलंद होगी और सबकी अटेंशन आप बच्चों द्वारा बाप तरफ जाएगी।
ये परमात्मा की जैसे भविष्यवाणी है।
जी।
उस समय बाबा का अव्यक्त होना और इन सेवाओं की स्पीड का बढ़ना, उस समय हम लोगों को बहुत मेहनत करनी पड़ती थी। स्टेज बनाना, तन मन धन खर्च करना, वीआईपीज को बुलाना, सेवाएं करने के लिए बहुत मेहनत करनी पड़ती थी। लेकिन बाबा कह रहे हैं अब ऐसा समय समीप आ रहा है, अभी तो आ भी गया है कि लोग अभी बहुत ऊंची नज़र से देखते हैं और मिन्नत करते हैं, बुलाते हैं कि आप हमारी स्टेज पर आकर के कोई कार्यक्रम करके जाएं।
जी।
तन मन धन भी खर्च करते हैं। तो परमात्मा कहते हैं जो सेवाओं की रूपरेखा भी बदल रही है, जब ऐसी बनी बनाई स्टेज आपको मिलेगी और उस बनी बनाई स्टेज पर मेहनत वो करेंगे और आप सबका ध्यान परमात्मा की तरफ आकर्षित करेंगे। आप बच्चों के द्वारा परमात्मा की प्रत्यक्षता होगी। तो उस प्रत्यक्षता के दिन परमात्मा आह्वान कर रहे हैं और भविष्य के रूप में बता रहे हैं कि ऐसा समय अभी आएगा जो आपको सेवा के लिए कोई भी प्रकार की मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। बनी बनाई स्टेज पर आप जाएंगे, प्रवचन करेंगे, बाबा का परिचय देंगे और अनेक आत्माओं का संबंध परमात्मा से जुड़ा देंगे। जब ऐसी सेवाएं शुरू हो जाएंगी तब समझो प्रत्यक्षता के दिन समीप आ गए हैं।
जी, परमात्मा कहते हैं कि सबकी नज़र बाप तरफ जाना अर्थात प्रत्यक्षता होना और जय जयकार के चारों ओर घंटे बजेंगे। यह ड्रामा का सूक्ष्म राज बना हुआ है। प्रत्यक्षता के बाद अनेक आत्माएं पश्चाताप करेंगी और बच्चों का पश्चाताप बाप देख नहीं सकता, इसलिए परिवर्तन हो जाएगा। मतलब ड्रामा के इस राज को स्पष्ट करें।
अंतिम दृश्य परमात्मा हम सबको स्पष्ट सुना रहे हैं कि बच्चे, ऐसा समय आएगा जो चारों ओर परमात्मा की प्रत्यक्षता होगी और जय जयकार का नारा बुलंद होगा कि परमात्मा आ गए हैं और अभी हमें उनसे अपना वर्षा, अपना अधिकार लेना है। जिन बच्चों ने बाप को पहचाना वो तो जय जयकार करेंगे, खुशी में डांस करेंगे, लेकिन जो आत्माएं पहचान मिलते हुए भी अलबेली रही वो पश्चाताप करेंगी।
क्योंकि अंत समय में उनको ये पश्चाताप होगा कि मैंने अपना समय, अपनी शक्तियाँ परमात्मा की पहचान मिलते हुए भी व्यर्थ गंवा दी।
जी।
तो एक तरफ जय जयकार है, प्रत्यक्षता का दृश्य आएगा, दूसरी तरफ कई बच्चे जो पहचानते हुए भी अपने समय और अपनी एनर्जी को गंवा रहे हैं, पश्चाताप करेंगे।
जी।
और तीसरी तरफ परमात्मा कहता है मैं रहम दिल हूँ, इसलिए उस पश्चाताप का, बच्चों के पश्चाताप को मैं भी सुन नहीं सकता। उसी समय फिर परिवर्तन माना विनाश होगा। तो अब वो विनाश के नज़ारे दिखाई दे रहे हैं कि प्रत्यक्षता सेवाओं की हो रही है और साथ साथ जिन आत्माओं ने कोई गलतियां की हैं, कोई श्रीमत के उल्लंघन किए हैं, उनको पश्चाताप भी हो रहा है। तो पश्चाताप अधिक समय न चल करके इसका परिवर्तन होगा। तो ये अंतिम समय का दृश्य परमात्मा इमर्ज करके बता रहे हैं।
जी। परमात्मा की कहते हैं कि बाप के अव्यक्त बनने के ड्रामा में गुप्त राज भरे हुए थे। कई बच्चे सोचते हैं कम से कम ब्रह्मा बाप छुट्टी तो लेके जाते, तो क्या आप छुट्टी देते? नहीं देते ना, तो बलवान कौन हुआ? अगर छुट्टी लेते तो कर्मातीत नहीं बन सकते, क्योंकि ब्लड कनेक्शन से पदमगुणा ज़्यादा आत्मिक कनेक्शन होता है। ब्रह्मा को तो कर्मातीत होना था या स्नेह के बंधन में जाना था। ब्रह्मा बाप भी कहते हैं ड्रामा ने कर्मातीत बनाने के बंधन में बांधा, और बांधा कितने टाइम में? समय होता तो और पाठ हो जाता, इसलिए घड़ी का खेल हो गया। बच्चों को भी अनजान बना दिया, बाप को भी अनजान बना दिया। इनको कहते हैं वाह ड्रामा वाह।
अंतिम दृश्य 18 जनवरी का जो हुआ उसके विषय में बाबा बता रहे हैं कि बच्चे भी अनजान थे कि ऐसे कैसे बाबा चाहेगा, और बाबा भी अनजान था कि आज बाबा को अव्यक्त होना है। भले बाबा गुप्त रीति से पुरुषार्थ करके संपन्न बन चुके थे, कर्मातीत बन चुके थे, लेकिन किसी को भी लास्ट महावाक्यों में भी ये पता नहीं चलने दिया कि बाबा अभी अव्यक्त हो जाएंगे। साढ़े आठ से नौ बजे बाबा के महावाक्य शाम को चले और नौ बजे के पाँच सात मिनट में ही बाबा कमरे में गए और बैठे और शरीर छोड़ दिया। तो बाबा उस दृश्य को इमर्ज कर रहे हैं कि अगर बाबा किसी को बता देते तो बच्चे क्या छुट्टी देते मुझे कि आप जाएं भले। ब्लड कनेक्शन से भी ये जो रूहानी कनेक्शन है, आत्मिक कनेक्शन है, बहुत गहरा कनेक्शन है। बाबा से बच्चों का बहुत जिगरी प्यार था, इसलिए बाबा कैसे छुट्टी लेगा बच्चों को, कहेगा कि बाबा को अभी जाना है, अव्यक्त होना है। इसलिए सब ड्रामा के राज गुप्त रहते हैं, बताया नहीं जाता, क्योंकि ब्रह्मा बाबा को स्नेह के बंधन में भी बंधना नहीं था। उस आत्मा ने अपनी कर्मातीत स्टेज प्राप्त कर ली थी, इसलिए एक सेकंड में दृष्टि देते देते शरीर से उड़ गया।
दादी जी को उस समय जब सामने खड़ी हैं, हाथ में हाथ है, फिर भी इनको ये पता नहीं चलने दिया बाबा भी शरीर छोड़ के गए। दादी ने सोचा बाबा का शायद आज ठंडी के कारण तबीयत ऐसी हो रही। दादी ने तो उसी बिस्तर पर बाबा को ऐसे लिटा दिया, लेकिन बाबा तो एक सेकंड में उड़ के चला गया था। तो वो दृश्य बाबा इमर्ज कर रहे हैं, कैसे एक सेकंड के अंदर परिवर्तन हुआ।
जी।
स्नेह होते हुए भी किसी के स्नेह ने बाबा को बांधा नहीं, खींच नहीं सका, क्योंकि वो आत्मा कर्मातीत बन चुकी थी।
जी। परमात्मा के कहते हैं कि आदि रत्न है मुख वंशावली और आप हो संकल्प की वंशावली। इसलिए ब्रह्मा की दो रचना गाई हुई है, एक मुख वंशावली, एक संकल्प द्वारा सृष्टि रची। हो तो ब्रह्मा की रचना, तब तो ब्रह्मा कुमार ब्रह्मा कुमारी कहलाते हो, शिव कुमारी तो नहीं कहलाते हो ना। सब ब्रह्मा की इन दोनों प्रकार की रचनाओं को स्पष्ट करें।
ब्रह्मा बाबा के अव्यक्त होने के बाद जो इतनी वृद्धि हुई, विस्तार हुआ, तो बाबा कह रहे हैं ये जो रचना है, जो विदेश से आ रहे हैं, अभी वर्तमान समय बच्चे आ रहे हैं, वो किसकी रचना है? तो सबने पहले सोचने लगे कि ब्रह्मा बाबा जब डायरेक्ट थे तो उनके मुख से जो महावाक्य उच्चारण हुए और उससे जो ज्ञान में आए वो ब्रह्मा मुख वंशावली हैं। तो वर्तमान समय किसकी रचना है? कोई डायरेक्ट शिववंशी तो नहीं है, शिव के बच्चे तो नहीं है। तो परमात्मा कह रहे हैं कि आप बच्चे ब्रह्मा के संकल्प की रचना है, क्योंकि कहते हैं संकल्प से ब्रह्मा ने सृष्टि रची।
जी।
तो साकार में जब बाबा थे तो संकल्प में बहुत शक्ति थी बाबा के, और आह्वान करते थे कि ऐसे ऐसे बच्चे आएंगे, हर धर्म की आत्माएं आएंगी, बाबा से अपना जन्म सिद्ध अधिकार लेंगी। तो ब्रह्मा बाबा के वो संकल्प जो थे वो अव्यक्त होने के बाद वो संकल्प की रचना आने लगी। तो दो प्रकार की रचना, एक मुखवंशावली जो डायरेक्ट उनके मुख से उच्चारे हुए महावाक्य सुन करके ब्राह्मण बने, और दूसरे वो बच्चे जो बाबा के संकल्प से आवाहन से आ गए, तो वो संकल्प की रचना कहलाई। तो वर्तमान समय हम हैं ब्रह्मा के ही बच्चे, लेकिन एक संकल्प के हैं और एक मुख से डायरेक्ट ज्ञान लेकर के बने हैं।
परमात्मा कहते हैं कि हर समय यह याद रहे कि अब नहीं तो कब नहीं, जो घड़ी बीत गई वह फिर से नहीं आएगी। एक घड़ी व्यर्थ जाना अर्थात कितने कदम व्यर्थ गए, पदम व्यर्थ गए। इसलिए हर घड़ी यह स्लोगन याद रहे, जो समय के महत्व को जानते हैं वह स्वतः ही महान बनते हैं। स्वयं को भी जानना है और समय को भी जानना है, दोनों ही विशेष हैं।
ये दोनों बातें स्वयं को जानना और समय को जानना, इसलिए बाबा का पहला पहला यही स्लोगन था, अब नहीं तो कब नहीं।
जी।
और मम्मा का स्लोगन था कि हर घड़ी अंतिम घड़ी है। कल के ऊपर पुरुषार्थ के किसी भी बात को, सेवा के किसी भी कार्य को कल पर नहीं छोड़ा। जो करना है वो अभी अभी करना है। ब्रह्मा बाबा भी कहते थे अगर अभी नहीं किया तो ये घड़ी बीत जाएगी, बहुत समय का जो पुरुषार्थ है वो आपका छूट जाएगा। इसलिए बाबा हमारा ध्यान खिंचवाते हैं स्थिति और समय पर, अपनी श्रेष्ठ स्थिति बना करके समय को समझ करके हर घड़ी को अंतिम घड़ी समझेंगे तो आपकी बुद्धि कहीं भी भटकेगी नहीं, कहीं भी फंसेंगे नहीं, क्योंकि किसी समय भी इस शरीर का अंत हो सकता है।
जी।
इसलिए परमात्मा के अंत मति सोगति, अगर अंतिम श्वास के समय कोई देहधारी याद आ गया, कहीं बुद्धि भटक गई तो गति कैसी होगी। इसलिए ध्यान रखेंगे तो आप इस समय को सफल कर सकेंगे, अपनी संकल्प और श्वास को सफल कर सकेंगे। इसलिए परमात्मा हमारे ध्यान खिंचवाते हैं कि हर घड़ी अंतिम घड़ी है।
बिल्कुल भाई साहब, आज हमने स्मृति दिवस के गुह्य रहस्यों को और विशेष महत्व को विस्तार पूर्वक समझा। भाई साहब, स्पष्टीकरण के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
ओम शांति।
दर्शकों, आज के महावाक्यों में परमात्मा ने कहा कि स्मृति दिवस ब्रह्मा बाबा द्वारा सर्व शक्तियों की विल प्राप्त करने का दिवस है। स्मृति दिवस सन शोज फादर की दिव्य सौगात प्राप्त करने का दिवस है। परमात्मा ने कहा कि हमें ड्रामा के गुहे राजों को समझकर हर सीन देखते हुए वह ड्रामा वह करना है, व्यर्थ संकल्प नहीं चलाने हैं। परमात्मा ने कहा कि हमें ये स्लोगन सदा स्मृति में रखना है कि जो समय के महत्व को जानता है वह स्वतः ही महान बनता है। दर्शकों, आज के महावाक्यों से संबंधित यदि आपके मन में कोई भी प्रश्न है तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारा ईमेल आईडी है Amulya Ratna at the rate godlywood studio dot O R G. अगले एपिसोड में एक और अव्यक्त वाणी के साथ आप सभी के समक्ष हम फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए लेते हैं इजाज़त। ओम शांति।
मुख्य सार, श्रेष्ठ दिन अव्यक्त दिवस का महत्व। आज के दिन ब्रह्मा बाप ने अपनी सेवा की रीति और गति परिवर्तन की, बच्चों को सर्वशक्तियों की विल की अर्थात विल पॉवर्स दी। बच्चों की सोच, ब्रह्मा बाप छुट्टी तो लेके जाते, अगर छुट्टी लेते तो कर्मातीत नहीं बन सकते, क्योंकि ब्लड कनेक्शन से पद्मगुणा ज्यादा आत्मिक कनेक्शन होता है। ब्रह्मा की दो रचना क्यों गाई हुई हैं? आदि रत्न है मुख-वंशावली और आप हो संकल्प वंशावली। जो समय के महत्व को जानते हैं वह स्वतः ही महान बनते हैं।
अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें Amulya Ratan Godlywood studio, Manmohini one, Shantivan post, Abu road, तीन शून्य सात पाँच एक शून्य, district Sirohi, Rajasthan. Email ID है Amulya Ratan at godlywood studio dot O R G. इस श्रृंखला को प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय के सेवा केंद्रों पर क्लास में नियमित रूप से चलाने के लिए godlywood studio से संपर्क करें।